नमस्कार दोस्तों, हेमंत एलपी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम पाचन तंत्र के बारे में आपको पूरा डिटेल से बता दिए हैं कि पाचन तंत्र एक ऐसा तंत्र है जिसमें ऑक्सीजन को हम ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर निकालते हैं, ठीक है, उसी को श्वसन कहा जाता है। अब अगर हम बात करें कि किसी भी जीव जंतु को सजीव और क्रियाशील रहने हेतु ऊर्जा की अनिवार्य रूप से आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा पौधों तथा जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज के रूप में क्या रहता है, संचित रहता है तथा श्वसन की प्रक्रिया में मुक्त होकर जीवधारियों को ऊर्जा प्रदान करती है, जो प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। एक चीज़ दोस्तों जान लीजिए, यहाँ पे यही चीज़ लिखा है कि आपके शरीर में कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज के रूप में ऊर्जा तो पहुँच जाती है, लेकिन अगर श्वसन की प्रक्रिया ना हो तो शायद यह ऊर्जा हमारे शरीर को नहीं मिल पाएगी। जो भी कोशिका में आपकी energy C six H twelve O six के रूप में रहती है, ये जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन जाता है तब यह कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनाती है और हमारे शरीर को लगभग छः सौ छियासी जो है किलो कैलोरी ऊर्जा देती है, जो कि यहाँ पे आपको दिखाया गया है और यह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। आपसे परीक्षा में ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा और यहाँ पे खाली स्थान दे देगा, ये दे देगा, ये देगा, तो पूछेगा खाली स्थान पे क्या रहेगा। तो इसलिए ये समीकरण आपको एकदम अच्छे से क्या होना चाहिए, तैयार होना चाहिए कि कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा आपको मिलता है जब श्वसन की प्रक्रिया होती है। अब अगर बात करें कि श्वसन की प्रक्रिया कितने प्रकार की होती है, तो श्वसन देखिए दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। एक को हम कहते हैं ऑक्सी श्वसन, जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, और एक को कहते हैं अनाक्सी श्वसन, जो आपके कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य का मतलब आपके मांसपेशियों में होता है। अगर हम बात करें पहला, तो पहला देखिए है ऑक्सी श्वसन। पहला क्या है? ऑक्सी श्वसन। ऑक्सी श्वसन को हम एरोबिक रिस्पायरेशन कहते हैं। ऑक्सी श्वसन को हम क्या कहते हैं? एरोबिक रिस्पायरेशन कहते हैं। ऐसा श्वसन जिसमें ऑक्सी मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति हो, ऐसा श्वसन जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति हो उसे हम ऑक्सी श्वसन कहते हैं, ठीक है।
अब देखिए, ऑक्सी श्वसन में पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, क्योंकि हमारे शरीर में पहले से ग्लूकोज होता ही है। अब यह ग्लूकोज रिएक्शन करेगा ऑक्सीजन से, जो हमारे नाक से ऑक्सीजन जा रही है। जब इस ग्लूकोज में ये ऑक्सीजन मिल जाएगा तो इसी को हम ऑक्सी श्वसन कहेंगे, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन की प्रक्रिया हो रही है। तो जो भी रिएक्शन होगा यहाँ पे पूर्ण ऑक्सीकरण होगा, और पूर्ण ऑक्सीकरण होने के बाद यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और जल बनेगा और हमें पूर्ण रूप से ऊर्जा मिलेगी, पूर्ण रूप से ऊर्जा मिलेगी। तो यह ऊर्जा जो हमें मिलेगी लगभग छह सौ छियासी किलो कैलोरी के आसपास मिलती है। तो आप कह सकते हैं कि ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद जो होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड और जल होता है। यहाँ पे बैलेंस करने के लिए आप छः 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 भी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। कुल मिला जुला के ऑक्सी श्वसन से ऊर्जा मुक्त होती है, जो हमारे शरीर को क्या होती है, मिलती है। शायद यही ऑक्सीजन हमारे शरीर में नहीं जाता तो हमें एनर्जी नहीं मिलती, और अधिकांश जीवों में ऑक्सी श्वसन ही होता है। उदाहरण के रूप में आप कह सकते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया। आप छह सौ छियासी भी कह सकते हैं और छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी ऊर्जा भी कह सकते हैं। दूसरा दोस्तों देखिए क्या है, दूसरा आपका है अनाक्सी श्वसन। अनाक्सी श्वसन जो होता है, ऐसा श्वसन जिसमें आ माने नहीं और ऑक्सी माने ऑक्सीजन, यानी ऐसा श्वसन जिसमें ऑक्सीजन न हो अर्थात ऑक्सीजन अनुपस्थित हो, उसे हम अनाक्सी श्वसन कहते हैं। और जब आपके शरीर में पहले से ही ग्लूकोज है और इसमें ऑक्सीजन आके नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब कि अपूर्ण ऑक्सीकरण यहाँ पे होगा, यानी यहाँ पे ऑक्सीकरण अपूर्ण होगा, जो कि ज़्यादातर पेड़ पौधों में होता है, पेड़ पौधों में होता है और मनुष्यों के मांसपेशियों में होता है। तो अब यह जो अनाक्सी श्वसन है, इसमें ऑक्सीजन देखिए ग्लूकोज के बाद कोई ऑक्सीजन नहीं, और जब ग्लूकोज के बाद कोई ऑक्सीजन नहीं रहेगी तो जो भी श्वसन की प्रक्रिया होगा इसमें कार्बन डाइऑक्साइड तो बनाएगा, लेकिन जो जल बना रहा था वह जल नहीं बनाएगा, जल के जगह पे एथिल एल्कोहल बनाएगा। क्या बनाएगा? एथिल एल्कोहल बनाएगा। और एथिल एल्कोहल का सूत्र होता है C two H five O H, C two H five O H, और यहाँ पे दो दो बैलेंस करने के लिए लिखेंगे। और हमें ऊर्जा तो इसमें भी मिलेगी, लेकिन केवल छप्पन किलो कैलोरी, यानी बहुत नाम मात्र की ऊर्जा आपको अनाक्सी श्वसन में मिलती है। तो कुल मिला जुला के ऑक्सी श्वसन का मतलब क्या होता है? ऑक्सी श्वसन का मतलब होता है कि ऑक्सीजन उपस्थित हो और अनाक्सी श्वसन का मतलब होता है ऑक्सीजन उपस्थित न हो। ऑक्सी श्वसन में अंतिम उत्पाद कार्बन डाइऑक्साइड और जल था। अनाक्सी श्वसन में आपका एथिल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड है। तो दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि पायरुविक अम्ल को लैक्टिक अम्ल में ग्लाइकोलिसिस की क्रिया के अंतर्गत किन किन कोशिकाओं में बदला जाता है? तो यहाँ पे आपका अभी उत्तर क्या है? पेशियों की कोशिकाओं में बदला जाता है। लेकिन आगे आप उस चीज को पढ़ेंगे कि कैसे पायरुविक अम्ल को अनाक्सी श्वसन के द्वारा लैक्टिक अम्ल में बदला जाता है और इस पायरुविक अम्ल का लैक्टिक अम्ल में बदलने के लिए कौन से एंजाइम जिम्मेदार होते हैं, जिसका नाम है लैक्टेट डिहाइड्रे डिहाइड्रोजिनेन एंजाइम। और यह पेशियों में होता है। जब आप तेज दौड़ते हैं तो जो भी पायरुविक अम्ल होता है वो लैक्टिक अम्ल में बदल जाता है और लैक्टिक अम्ल में बदलने के बाद ऑक्सीजन सही मात्रा में नहीं मिलता है और जब ऑक्सीजन सही मात्रा में नहीं मिलता है तब हमारी मांसपेशियां दर्द करती हैं। देखिए, ईस्ट या खमीर से एल्कोहल का निर्माण होता है। अगर आपसे कोई पूछे कि एल्कोहल का निर्माण किससे होता है तो ईस्ट या खमीर से एल्कोहल का निर्माण अनाक्सी श्वसन के द्वारा होता है। यही किण्वन की प्रक्रिया है, अर्थात अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद एथिल एल्कोहल है। ये आपके कई एग्जामों में दोस्तों आया है कि जो अनाक्सी श्वसन है उसका अंतिम उत्पाद क्या है, तो एथिल एल्कोहल है। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे कि मांसपेशियों में श्वसन तंत्र। क्या देखेंगे? मांसपेशियों में श्वसन तंत्र। देखिए, मांसपेशियां मूलतः अनाक्सी या अवायवीय श्वसन करती हैं। ठीक है, और इस क्रिया में लैक्टिक अम्ल का निर्माण करती हैं और यही लैक्टिक एसिड गांठों में जमा होकर दर्द का कारण बनती है या थकान का अनुभव कराती हैं। इसलिए लंबी कसरत के बाद, लंबी दौड़ के बाद, शारीरिक श्रम के बाद हमें थकान का अनुभव होता है। थकान का अनुभव इसीलिए होता है क्योंकि जो हमारे शरीर में पायरुविक एसिड होता है, जो हमारे शरीर में पायरुविक एसिड होता है, ज़्यादा दौड़ने से लैक्टिक एसिड में क्या होता है, बदल जाता है। यानी कुल मिला जुला के जो मांसपेशियों में दर्द होता है वहाँ पे अनाक्सी श्वसन होता है। ठीक है, और लैक्टिक अम्ल में पायरुविक अम्ल जो है लैक्टिक अम्ल में बदल जाता है और थोड़ी बहुत हमें ऊर्जा भी मिलता है। या आप सीधा कहिए कि ग्लूकोज जो पायरुविक अम्ल है, ग्लूकोज, यह लैक्टिक एसिड में क्या होता है, बदल जाता है और CO2 और H2O हमें मिलता है। तो जंतुओं में इस प्रकार की क्रिया के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड तथा लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है। कार्बन डाइऑक्साइड और लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है और पौधों में कार्बन डाइऑक्साइड तथा एथाइल एल्कोहल बनता है एवं बहुत कम मात्रा में ऊर्जा मुक्त होता है। तो अगर आप पूछेंगे जंतुओं में, तो जंतुओं में देखिए जंतुओं में क्या-क्या बनता है, तो जंतुओं में तो एक कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और एक लैक्टिक अम्ल बनता है और हमें थोड़ी बहुत ऊर्जा मिल जाती है। लेकिन अगर पौधों में पूछेंगे तो पौधों में ये होता है, जो हम लोग यहाँ पे पढ़े हैं, ये ये जो क्रिया होती है इस किसमें होती है, पौधों में होती है। पौधों में एथिल एल्कोहल बनता है, एथिल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, मुक्त होता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों देखिए एक बाह्य श्वसन होता है। बाह्य श्वसन का मतलब क्या होता है, बाह्य श्वसन का मत, बाह्य श्वसन दो प्रकार से होता है। एक को हम कहते हैं इंस्पायरेशन और एक को कहते हैं एक्सपायरेशन। ठीक है, तो श्वसन क्रिया के अंतर्गत ऑक्सीजन को जब ग्रहण हम करते हैं तो उस प्रक्रिया को हम इंस्पायरेशन कहते हैं या निश्वसन या प्रश्वसन भी कहते हैं। इसमें हमारा लो प्रेशर होता है और एक्सपेंशन होता है, यानी जब हम सांस लेते हैं तो एक्सपेंशन होता है, हमारे शरीर का वॉल्यूम जो है बढ़ता है और दाब क्या होता है, कम होता है। और इसी के अंतर्गत जब कार्बन डाइऑक्साइड हम बाहर निकालते हैं तो उस प्रक्रिया को हम एक्सपायरेशन या निःश्वसन कहते हैं। इसमें जब हम निकालते हैं तो वॉल्यूम घटता है और प्रेशर जो है हाई रहता है, यानी यहाँ पे कंप्रेशन होता है और प्रेशर हाई रहता है। इसके बाद दोस्तों एक नया टॉपिक आ जाता है, श्वासोच्छ्वास, जिसे हम ब्रीथिंग कहते हैं। ठीक है, ब्रीथिंग का मतलब होता है एक्सपायरे इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, यानी ऑक्सीजन का ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना ही क्या है, ब्रीथिंग है। सामान्य मनुष्य 12 से 15 बार प्रति मिनट में ब्रीथिंग करता है। देखिए ब्रीथिंग में कौन-कौन सी वायु जो है अंदर ली जाती है और कौन-कौन सी वायु कितने मात्रा में छोड़ी जाती है, उसकी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। देखिए नाइट्रोजन की बात अगर करें तो नाइट्रोजन उन्यासी परसेंट हम ग्रहण करते हैं, अंदर लेते हैं, और उन्यासी परसेंट ही हम बाहर निकालते हैं, आउट करते हैं। लेकिन जो ऑक्सीजन होता है उसको 21 परसेंट हम ग्रहण करते हैं, लेकिन निकालते कितना है, 17 परसेंट। अब ये बताइए क्यों ऐसा होता है कि हम ग्रहण 21 परसेंट कर रहे हैं और निकाल 17 परसेंट रहे हैं? क्योंकि हमारे शरीर में पहले से ही जो C six H twelve O six है, उसमें जब ये ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट जाके मिलता है तो कुछ ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड जल में परिवर्तित होकर हमें क्या देती हैं, ऊर्जा देती हैं। तो यही कार्बन डाइऑक्साइड जो है, मतलब लगभग चार और परसेंट ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑक्सीजन हमारे नाक से कम निकलता है। ठीक है, इसके बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड है zero point zero three percent है, यह निकलता चार परसेंट है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो ऑक्सीजन था वो बदल गया है किसमें, कार्बन डाइऑक्साइड में, और लगभग चार परसेंट बदला है, लगभग चार परसेंट ज़्यादा निकलता है। इसके बाद जलवाष्प हम ग्रहण करते हैं one point two five percent और निकलता है छः दशमलव दो परसेंट। इसके बाद दोस्तों एक होता है कोशिकीय ईंधन। क्या होता है? कोशिकीय ईंधन। देखिए कोशिकीय ईंधन भी, कोशिकीय श्वसन भी श्वसन की क्रिया विधि है। मतलब कोशिकीय श्वसन श्वसन की विधि है और श्वसन की प्रक्रिया सामान्यतः दो प्रकार की होती है और पूरे कोशिकीय श्वसन में टोटल अड़तीस एटीपी ऊर्जा निकलती है। एक ATP provided 7.3 kilo calorie per mole, approx आप कह सकते हैं आठ किलो कैलोरी को हम एक एटीपी कहेंगे। ठीक है, इसके बाद यहाँ से अगर आप आते हैं तो यह जो कोशिकीय श्वसन की प्रक्रिया होती है वो दो स्टेप में होती है। पहला स्टेप है ग्लाइकोलिसिस, जो मांसपेशियों में होती है। दूसरा स्टेप है क्रेब्स चक्र। ठीक है, तो क्रेब्स चक्र जो होता है, अब देखिए ग्लाइकोलिसिस जो होता है मांसपेशियों में होता है और आपको पता है कि मांसपेशी में ऑक्सीजन उपस्थित रह, अनुपस्थित रहता है और ऑक्सीजन अनुपस्थित रहने के कारण इसे हम क्या कहते हैं, अनाक्सी श्वसन कहते हैं। यानी कि ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया कोशिका द्रव्य में होती है और यहाँ पे कोशिका द्रव्य में ऑक्सीजन अनुपस्थित रहता है, इसलिए इसे हम अनाक्सी श्वसन भी कह सकते हैं। और इससे बहुत कम मात्रा में केवल दो एटीपी ऊर्जा मिलती है। और जो ग्लूकोज होता है, इस ग्लूकोज में जब ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया होती है तो ऑक्सीजन रहता नहीं, तो बिना ऑक्सीजन के क्रिया के किए यह पायरुविक अम्ल और दो एटीपी ऊर्जा देती है। ये जो ग्लूकोज आपके शरीर में है, कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया के द्वारा ये पायरुविक अम्ल में बदल जाता है, जो C three H four O three होता है, और दो एटीपी हमें क्या देती है, ऊर्जा देती है। इसके बाद आप आ जाएंगे क्रेब्स चक्र। क्रेब्स चक्र की प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है और माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन उपस्थित होता है, इसलिए इसे हम ऑक्सी श्वसन भी कह सकते हैं। और ऑक्सीजन अगर उपस्थित रहेगा तो ऑक्सीजन से क्रिया करने के बाद यह जो है कार्बन डाइऑक्साइड और जल में परिवर्तित होगी और हमें 36 एटीपी ऊर्जा देगी। तो एक बार फिर हम ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे देखिए जो कोशिकी ईंधन की प्रक्रिया है, कोशिकी ईंधन की प्रक्रिया, कोशिकी श्वसन की प्रक्रिया दो प्रकार से होती है। इसमें टोटल जो है 38 एटीपी ऊर्जा हमें मिलती है। जो पहला स्टेप है वह ग्लाइकोलिसिस है, जो दूसरा स्टेप है वह क्रेब्स है। यह हर जीव जंतु में होती है। ये दोनों प्रक्रियाएँ हमारे अंदर होंगी। जब हमारे अंदर ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया होगी तो वह कोशिका द्रव्य में होगी और कोशिका द्रव्य में ऑक्सीजन अनुपस्थित होता है और ऑक्सीजन जब अनुपस्थित रहेगा कोशिका द्रव्य में तो ये C six S twelve O six direct बनाएगा पायरुविक अम्ल। क्या बनाएगा? पायरुविक अम्ल, और हमें बहुत कम मात्रा में ऊर्जा देगा। क्यों बहुत कम मात्रा में ऊर्जा देगा? क्योंकि यह ऑक्सीजन से क्रिया ही नहीं कर रहा है, और जब ऑक्सीजन से क्रिया नहीं करेगा तो बहुत ही कम मात्रा में हमें ऊर्जा देगा। और जबकि क्रेब्स चक्र की प्रक्रिया जो होती है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, और माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन उपस्थित होता है, और जहाँ पे ऑक्सीजन उपस्थित रहेगा वो ग्लूकोज से क्रिया करके बहुत ढेर सारा एनर्जी देगा, तो इसलिए यह 36 एटीपी ऊर्जा देता है। अगला है माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स चक्र के अंतर्गत बहुत अधिक मात्रा में कोशिकाओं को ऊर्जा प्राप्त होती है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह या पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। ठीक है, हीमोग्लोबिन के द्वारा ऑक्सीजन का परिवहन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन बाइकार्बोनेट के द्वारा या प्लाज्मा के द्वारा या कार्बोनिक एसिड के द्वारा होता है, या आप कहें कि बाइकार्बोनिक, बाइकार्बोनेट या कार्बोनिक एसिड और प्लाज्मा सबके द्वारा होता है। सर्वाधिक 70% कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन अकेले बाइकार्बोनेट करता है। अगर आपसे कभी कोई पूछ ले किण्वन क्या है, तो किण्वन जो है अनाक्सी श्वसन की एक विशिष्ट रासायनिक प्रक्रिया है। इसमें सूक्ष्म जीवों तथा एंजाइमों की उपस्थिति में जटिल कार्बनिक यौगिक का विघटन सरल कार्बनिक यौगिक के रूप में होता है। किण्वन की प्रक्रिया खमीर में, लैक्टोबैसिलस में तथा अंकुरित बीजों आदि में होती है। इसका आर्थिक महत्व भी है। इसकी सहायता से मदिरा यानी एल्कोहल, सिरका, दही आदि का निर्माण होता है तथा शिल्प उद्योग में रासायनिक पदार्थों का भी उत्पादन होता है। तो दोस्तों इस तरीके से इतनी जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए। फिर अगले पार्ट से हम पढ़ेंगे प्रमुख जीव एवं उनके श्वसन अंग, जहां से आपको ढेर सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।